हेलो दोस्तों, वेलकम बैक एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RAJA CRICKET PREDICTION में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे major league cricket 2023 के बारे में, यानी कि जो ये सीरीज़ है mlc 2023 क्या है, ये यूएसए में स्टार्ट हो रही है और इसको हमने मिनी आईपीएल का नाम दिया है। हम बताएंगे इस वीडियो में मिनी आईपीएल का नाम क्यों दिया है। इस सीरीज़ में, इस वीडियो में हम बताएंगे कि ये कौन जीत सकता है इस सीरीज़ को और ये कैसी सीरीज़ होने वाली है। इसमें हम एडवांस match winner prediction बताएंगे, तो वीडियो आपको पूरी देखनी है। वीडियो पूरी देखनी है, ये इसलिए बोल रहा हूँ कि बहुत सारी चीज़ें अगर आप वीडियो स्किप करके देखेंगे तो समझ में नहीं आएंगी। वीडियो अगर आपने 6-7 मिनट देखकर पूरी देख ली तो इस सीरीज़ को आप ए टू जेड समझ जाओगे। तो सबसे पहली चीज़, 6 टीम पार्टिसिपेट कर रही हैं इसमें, 2 वेन्यू रहेंगे इसमें और टोटल 19 मुकाबले खेले जाएंगे। यानी बहुत छोटी सीरीज स्टार्ट हो रही है अमेरिका में, यानी यूएसए में। तो 14 जुलाई से स्टार्ट हो रही है और 31 जुलाई तक चलेगी, यानी कि 17 दिन की सीरीज है। टाइम जो रहेगा मैच का 2 बजे से रात के, रात के 3 बजे से, ये तो कुछ लोग कम खेल पाएंगे, लेकिन जो सुबह 6 बजे से हैं और सुबह 11 बजे से हैं, ये सभी लोग खेल सकते हैं, आराम से प्ले कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं। तो सबसे ज़रूरी चीज़ यही है कि वीडियो पूरी देखें। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, हमारा WhatsApp नंबर चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, eight four four seven nine three five three nine seven. कोई भी प्रॉब्लम आ रही है इस वीडियो से रिलेटेड, समझ में नहीं आ रहा है, डायरेक्टली WhatsApp पर मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। किसी भाई को अगर टेलीग्राम ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है तो हमें WhatsApp पर मैसेज कर देना, नंबर आपके सामने, स्क्रीनशॉट ले लो, हम आपको WhatsApp के थ्रू भी टेलीग्राम ज्वाइन करवा देंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे टीम एंड की प्लेयर्स के बारे में। तो टोटल इसमें 6 टीम पार्टिसिपेट कर रही हैं, यानी कि 6 टीम। और 6 टीम में हमने जो की प्लेयर्स हैं, यानी इंटरनेशनल प्लेयर हैं, उनके बारे में आपको बताया है इसमें, ठीक है। तो ध्यान से वीडियो देखें। पहली टीम हमारी लॉस एंजल नाइट राइडर्स, यानी कि केकेआर की टीम की फ्रेंचाइजी ये है, यानी इंडिया की फ्रेंचाइजी है मोस्टली, इसलिए मैंने इसे मिनी आईपीएल का नाम दिया है। और जब कोई भी सीरीज़ पहली बार हो रही होती है तो वो बहुत ज़्यादा पंटर फ्रैंकली होती है, तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है सीरीज़ में। तो इसमें आंद्रे रसेल खेलेंगे, सुनील नरेन खेलेंगे, जैसन रॉय खेलेंगे, लॉकी फर्गूसन खेलेंगे, मार्टिन गुप्टिल खेलेंगे, एडम जंपा खेलेंगे। दूसरी टीम है सैन फ्रांसिस्को यूनिकॉर्न, इसमें एरोन फिंच खेलेंगे, मार्कस स्टोइनिस खेलेंगे, लुंगी नगड़ी खेलेंगे, कॉरी एंडरसन खेलेंगे, लियाम प्लैंकेट खेलेंगे। अब बात करते हैं हम तीसरी टीम के बारे में, एम आई न्यूयॉर्क, जैसे कि एम आई मुंबई इंडियंस का नाम है, तो ये मुंबई इंडियंस की फ्रेंचाइजी है। किरण पोलार्ड है इसमें, ट्रेंट बोल्ट हैं, राशिद खान हैं, टिम डेविड हैं, डेवाल्ड ब्रेविस हैं, डेविड बीजे हैं, कगिसो रबाडा हैं, निकोलस पूरन है। अब बात करते हैं चौथी टीम की, ये हमारी सिएटल ऑर्कस, क्विंटन डिकॉक हैं, बेन परनेल हैं, दसुन, दसुन सनाका हैं, सिकंदर रजा हैं, एंजेला परेरा हैं। अब बात करते हैं टीम नंबर 4 के बारे में, टेक्सास सुपर किंग्स है, यानी कि सीएसके की फ्रेंचाइजी है। डेवन कॉनवे हैं, मिशेल सेंटनर हैं, डैनियल सेम्स हैं, डेविड मिलर हैं, डॉन ब्रावो हैं, गेराल्ड कोटजे हैं। अब बात करते हैं आखिरी टीम यानी छठी टीम कौन सी है, वाशिंगटन फ्रीडम नाम है इस टीम का, फ्रेंचाइजी का। एनरिक नॉर्किया हैं, वनिंदु हसरंगा हैं, मार्को जेंसन हैं, ग्लेन फिलिप हैं, एडम मिलने हैं, मॉइस हेनरिक्स हैं, जॉस फिलिप हैं। तो अच्छी टीम नजर आती है वैसे तो ये। अब देखो ये तो आपकी होगी टीम के बारे में जानकारी। अब हम आपको बताएंगे PITCH REPORT और इसके कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स क्या हैं, किस तरीके से ये बिहेव करेगा। तो बहुत ध्यान से देखना है, निकालना बिल्कुल नहीं है वीडियो को।
सबसे पहले ये सिर्फ दो वेन्यू रहेंगे, यानी दो ही ग्राउंड में पूरी 19 मैच खेले जाएंगे। पहला है ग्रांड पेरी स्टेडियम डल्स डल्लास, यानी डैलास सिटी में हो रहा है। दूसरा है चर्च स्ट्रीट पार्क मॉरिसविले, ये मॉरिसविले सिटी में हो रहा है। मॉरिसविले सिटी में जो ग्राउंड बनाया गया है ये अभी क्रिकेट के लिए बनाया गया है और ये पहले से है यहाँ पर। ये बेसबॉल का ग्राउंड है, यानी कि एक साइड से थोड़ा बड़ा होता है, एक साइड से छोटा होता है, तिकोनाकार होता है। तो यहाँ पर बाउंड्री आपको इस वाले ग्राउंड में स्पेशली छोटी बड़ी मिलेंगी, कहीं आपको मिल जाएगी अट्ठावन मीटर की, कहीं मिलेगी पिछहत्तर मीटर की, ये देखने को मिलेगा। अब बात कर, मैंने आपको पहले बता दिया बेसबॉल वाला ग्राउंड है। सम लॉन्ग बाउंड्री, कुछ लॉन्ग बाउंड्री रहेंगी, सम स्मॉल बाउंड्री आल्सो, कुछ छोटी बाउंड्री भी रहेंगी। बैटिंग सरफेस है, यानी कि बैटिंग को काफ़ी मदद मिलेगी, तो हाई स्कोरिंग, या मैंने दिया एक पॉइंट और हाई स्कोरिंग मैच रहेंगे, यहाँ पर हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेंगे। रीजन क्या है उसका, पहली बार सीरीज हो रही है तो बैटिंग को प्रमोट करते हैं, जब बैटिंग अच्छी होती है तभी किसी सीरीज में मजा आता है। तो बैटिंग इसलिए बैटिंग सरफेस बनाया जाएगा और आपको यहाँ पर 170 प्लस 180, 185 भी चेज होते हुए दिखाई देंगे। इसीलिए यहाँ पर 60% मैचेस चेस होंगे, यानी कि अगर 10 मैच हो रहे हैं तो 6 मैच आपको चेस होते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब बात करते हैं हम कि किस तरीके से टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। तो वो 11 प्लेयर की एक टीम होती है, इसमें 6 तो इंटरनेशनल प्लेयर खेलेंगे, ये रूल्स है, और 5 लोकल के यानी यूएसए के प्लेयर खेलेंगे, यानी कि 6 इंटरनेशनल और 5 लोकल यूएसए प्लेयर। तो ये इस तरीके से ग्यारह ग्यारह प्लेयर्स की टीम खेलेगी, तो काफ़ी मज़ा आएगा। मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ। और बाकी अपना काम तो टेलीग्राम पर दिया जाएगा, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर रखिएगा। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जिसकी वजह से आप वीडियो का इंतजार करते हैं, इसमें हम आपको बताते हैं एनालिसिस अपनी पूरी कि भी कौन सी टीम पंटर टीम हो सकती है, कौन सी टीम बुकी टीम हो सकती है, कौन सी टीम एवरेज हो सकती है। पहले तो ये जान ले, जो नए लोग जुड़े हुए हैं वीडियो देख रहे हैं कि पंटर टीम क्या होती है। पंटर टीम वो होती है जो पंटर को सपोर्ट करती है, जिसके साथ पंटर खेलता है। जैसे दस मैच खेलेगी तो वो आठ मैच कम से कम विनर विन करके चली जाएगी, वो पंटर टीम होती है। बुकी टीम वो होती है जो दस मैच खेलेगी जिसमें से कम से कम छः या सात मैच हार जाएगी, ठीक है, नहीं आपका लॉस करवा देगी। Third team average team. Average team वो होती है कि दस मैच अगर कोई खेल रही है सीरीज के अंदर तो आधे जीतेगी आधे हारेगी, ठीक है ना, तो अच्छे तरीके से जीतती है, जैकपॉट भी उड़ाती है, सारी चीज़ें वो देके जाती है, तो वो एवरेज टीम कहलाती है। अब बात करते हैं छह टीमों में से कि पंटर टीम कैटेगरी में हमने कौन सी टीम को डाला है। तो पंटर टीम दो टीम डाली है, टेक्सास सुपर किंग्स और लॉस एंजल नाइट राइडर्स, ये दोनों टीमें हैं, नोट कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा, इनके साथ आपको जाना है, ये आपको अच्छा कुछ करके देके जाएंगे। अब बात करते हैं हम बुकी टीम की। बुकी टीम है इसमें सैन फ्रांसिस्को यूनिकॉर्न और सियाटल ऑर्कास, ये दो टीमें हैं, ये बुकी टीम में डाला है, इनसे आपको बच के रहना है, या डेंजरस टीम भी कह सकते हैं, खतरनाक टीम भी कह सकते हैं। एवरेज टीम की बात करते हैं, ठीक है, एवरेज टीम में हमने एम आई न्यूयॉर्क को डाला है और दूसरा वॉशिंगटन फ्रीडम को डाला है, ये एवरेज टीम रहेंगी। यानी ये अगर मान लो कि छः मैच खेल रही हैं तो आपको तीन तीन का एवरेज से ये हार भी सकती हैं, जीत भी सकती हैं, मतलब इनकी परफॉर्मेंस एक एवरेज परफॉर्मेंस रह, रहती है। तो व्हाट्सअप नंबर एक बार फिर से मैं आपकी स्क्रीन पर लिख देता हूं, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो हम तक पहुंचने में। चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, ये हमारा WhatsApp नंबर है, टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। किसी भी भाई को ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है, डायरेक्टली WhatsApp पर मैसेज करो कि राजा भाई टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दो, हम आपको WhatsApp पर भी ज्वाइन करवा देंगे, टेलीग्राम का लिंक यानी कि शेयर कर देंगे। तो चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाथ जोड़ के सभी दोस्तों से request है कि चैनल को जिसने भी SUBSCRIBE नहीं करा है वो SUBSCRIBE कर लो भाई, आपके लिए मेहनत करके वीडियो बनाते हैं तो सबसे request है। चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।